इस महीने की लेटेस्ट APN को अभी मैं अपने फ़ोन पर स्टेप बाय स्टेप अप्लाई करने वाला हूँ। Then checkout करके देखेंगे इससे कितना स्पीड में इंप्रूवमेंट आता है। और ये स्पीड बोर्ड APN है तो भाई इसमें काफ़ी ज़्यादा इंप्रूवमेंट आने की चांसेस है, तो भाई आप जरूर से ट्राई करके देखना। और ये वाला APN भाई गेमिंग के लिए भी बहुत अच्छा है और किसी भी सिम पर काम करता है, यही ना सबसे ज़्यादा खासियत है इस APN की। तो चलो बिना टाइम वेस्ट किए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जो डिफ़ॉल्ट वाला APN अभी मेरे फ़ोन पर लगा है ना, उससे एक बार स्पीड टेस्ट करके देखते उससे कितना स्पीड आ रहा है। अब न्यू वाले APN को ना हम लोग क्रिएट करेंगे। क्रिएट करने के लिए सिंपली क्या करो, अपने फ़ोन के सेटिंग ऑप्शन पर जाओ, उसके बाद SIM card and mobile network, then आपके पास जो भी सिम है, जिस भी वाले सिम के अंदर आप इस वाले APN को सेट करना चाहते हो उस सिम को ओपन करो। ओपन करने के बाद आपको एक्सेस पॉइंट नेम करके एक ऑप्शन मिलेगा, उस पर आपको जाना है। Then इस प्लस वाले आइकॉन पे टैप करना, तो भाई ये फॉर्म खुल के आ जाएगा। इसी के अंदर आपको सब कुछ स्टेप बाय स्टेप डालना है, तभी आपके फ़ोन पर ये वाला न्यू APN क्रिएट हो पाएगा। तो फास्ट में आपको नेम डालना है, आप नेम पे क्लिक करना। नेम पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे लिखना है स्पीड बोट स्पेस ओमेगा, और यहाँ पे स्पीड बोट एक साथ लिखना और एस बी और ओ जो है कैपिटल लेटर में होना चाहिए। उसके बाद आता है APN। APN पर आपको एस बी स्लैश अब जिस भी वाले सिम को यूज़ करते हो उस सिम की नेम यहाँ पे स्मॉल लेटर में ऐड कर देना है। उसके बाद proxy not set, port not set, then मिलता है आपको यूज़र नेम। तो इस यूज़र नेम पर आपको क्या डालना होगा, आप सबसे पहले तो स्पीड बोट सब कुछ एक साथ और स्मॉल लेटर में ऐड करो, उसके साथ ही स्पेस डालकर अगर आप इंटरनेट के लिए यूज़ करना चाहते हो तो भाई आपको यहाँ पे स्पीड डालना है, और अगर आप गेमिंग पर्पस के लिए यूज़ करना चाहते हो इसे तो भाई आपको यहाँ पे पिंग डालना है। ओके, फॉर एग्जाम्पल मैं इंटरनेट स्पीड को बूस्ट करने के लिए APN सेट कर रहा हूँ, तो मैंने यहाँ पे लिखा है speed boat slash speed. Okay, सब कुछ एक साथ स्मॉल लेटर में। उसके बाद आ जाता है आपका पासवर्ड नॉट सेट। उसके बाद सर्वर, सर्वर पे आपको W W W dot Google dot com add करना है। उसके बाद M M S C not set, M M S proxy not set, M M S port not set, then मिल जाएगा M C C and M N C. ये आप जिस जगह पर रहते हो उस जगह का एरिया कोड है, तो इसे आप रिप्लेस मत करना। इसके बाद ऑथेंटिकेशन टाइप ऑप्शन मिलेगा आपको, उस पर जाओ और यहाँ पे पी ए पी और सी एच ए पी का जो ऑप्शन है उस पर आप सेट कर दो। इसके बाद A P N type not set, A P N protocol आ जाता है। इसके बाद यहाँ पे आपको I P V four slash six को सेट करना है। उसके बाद APN रोमिंग प्रोटोकॉल, इसे भी आपको I P V four slash six पे ही डाल देना है। देन आता है one of the most important setting B R R. But B R R देखने से पहले क्या आपको पता है Meesho पर ना बिगेस्ट डिस्काउंट चल रहा है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक स्पेशल लिंक दे दूंगा, उस लिंक से जाके आप Meesho पर साइन अप कर लो। देन आप Meesho से आप बढ़िया बढ़िया प्रोडक्ट को भाई अभी के टाइम पे ग्रैब कर सकते हो, वो भी ह्यूज डिस्काउंट के साथ। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में फर्स्ट में आपको लिंक मिल जाएगा और ये ऑफर लिमिटेड टाइम के लिए है, तो भाई मिस मत करना। और डिस्प्ले पे दिखाया गया प्रोमो कोड को ना अभी के अभी जाके अप्लाई कर दो Meesho के अंदर, क्योंकि इससे फर्स्ट 500 पीपल्स को और ज़्यादा 30% एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा फर्स्ट ऑर्डर पे। ओके, इसके बाद आता है one of the most important setting B R R. B R R देखो सबसे पहले अनस्पेसिफाइड रहेगा, उसे आपको अनटिक करना है और इस वाले APN के साथ L T, H S P A P, H S P A, H S U P A और यहाँ पे नीचे E H R P D और E V D O B, इन दो बी आर एस को भी आपको जरूर से टिक करके ओके दबाना है। बट अगर आपके फ़ोन पर एक से ज़्यादा बी आर एस सपोर्टेड नहीं है, लो एंड वाला फ़ोन है, बहुत ज़्यादा लो एंड वाला फ़ोन है, तो भाई आप क्या करो, सिर्फ एल टी को ना सिलेक्ट कर दो, या फिर किसी किसी फ़ोन पर ना ऐसा रहता है एक से ज़्यादा बी आर एस सपोर्ट नहीं करता है, हाई फाई फ़ोन के अंदर भी ये चीज़ हो सकता है। ओके, उसके बाद आता है एनवीएनओ टाइप, इसे भी आपको नन रखना है। देन आप मोर ऑप्शन पे जाके इस वाले APN को सेव करो और सेव करने के बाद आपको सिंपली स्पीड बोट ओमेगा पे एक बार क्लिक करके अपने फ़ोन को डेफिनेटली एक बार रीसेट या फिर रिबूट पावर बटन वाला जो रहता है वो मार लेना है, ताकि APN आपके फ़ोन के साथ एकदम परफेक्टली अटैच हो जाए। इसके बाद मैं आपको स्पीड टेस्ट करके भी दिखाता हूँ, इससे मेरे फ़ोन की इंटरनेट स्पीड में कुछ भी इम्प्रूवमेंट आया है या फिर नहीं। और अगर आप BGMI के अंदर विदाउट GFX टूल और कॉन्फ़िग के अल्ट्रा एच डी ग्राफिक्स और 90 FPS को एक्टिवेट करना चाहते हो ना, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेकआउट करो, आपको एक वीडियो मिल जाएगा। उस वीडियो को देखकर आप वो बड़े आसानी से कर पाएंगे। और इस वाले वीडियो को अपने दोस्तों के साथ जाके अभी से शेयर करो और technomind ujjwal चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन करना बिल्कुल भी ना भूले ऐसे वीडियोस पाने के लिए। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही, मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में।